Hello everyone, welcome back to Shape Up Your Life. आज का टॉपिक भी एक डिमांडिंग टॉपिक ही है और आप सबकी डिमांड पे बनाई गई कोई भी motivational वीडियो कई बार मेरे खुद के लिए भी मोटिवेशन का ही काम करती है। और एक बात जो आपने अक्सर मुझे कहते हुए सुना होगा कि खुद के लिए खुद से बड़ा कोई मोटिवेटर नहीं होता, लेकिन चलिए कोई बात नहीं, अभी के लिए बात करते हैं उन लोगों के साथ डील करने की जो आपको इंसल्ट करते हैं, क्योंकि हम सबने कभी ना कभी इस सिचुएशन को फेस किया ही होगा जब अननेसेसरली किसी ना किसी ने हमें इंसल्ट किया होगा। और कई बार एक्शन के रिएक्शन में हम भी वही सेम चीज़ कर जाते हैं और ना चाहते हुए भी चीज़ें बैड से वर्स्ट हो जाती हैं। लेकिन किसी भी चीज़ का सलूशन तभी निकलता है जब पहले हम एक्चुअल प्रॉब्लम को अंडरस्टैंड करते हैं। दुनिया में कोई भी सेटिस्फाइड पर्सन कभी किसी को इंसल्ट नहीं करता और सेटिस्फाइड पर्सन वही होता है जिसका एनर्जी लेवल नॉर्मल लोगों से हाई रहता है और इसी वजह से उनके एटीट्यूड में आपको हमेशा पॉजिटिविटी ही देखने को मिलेगी। और दूसरी तरफ लो एनर्जी पीपल हमेशा नेगेटिविटी से भरे रहते हैं और इसी वजह से दूसरों को let down करना, टॉन्ट करना और इंसल्ट करना उनके लिए बड़ी नॉर्मल सी बात होती है। अब जिनके पास है ही नेगेटिविटी, उनसे आप कुछ अच्छा सुनने की एक्सपेक्टेशंस भी रखें तो ये भूल आपकी है। ऐसे लोगों का कॉन्फिडेंस लेवल ज़ीरो ही रहता है और अपनी इस कमी को छुपाने के लिए वो दूसरों को कंट्रोल करने की कोशिश में लगे रहते हैं। अब उनसे भी वीक कॉन्फिडेंस वाले लोग उनके कंट्रोल में जीते भी हैं। <laughs> एक्चुअली उन्हें लगता है कि वो जीते हैं। एनीवेज, अब दूसरों को कंट्रोल करने की उनकी हैबिट उन पे इस तरह हावी हो जाती है कि अपने पार्टनर से लेके अपने बच्चे, खुद से बड़ों और अपने आसपास के सब लोगों को इंसल्ट करके खुद को इंटेलिजेंट दिखाने की उनकी कोशिश हमेशा चालू रहती है। और उससे भी दुख की बात ये है कि ये सब करते हुए उन्हें कभी रियलाइज़ भी नहीं होता कि वो कितना गलत कर रहे हैं, क्योंकि अंडरस्टैंडिंग लेवल उतना है ही नहीं कि इन सब चीज़ों को कभी अंडरस्टैंड कर भी पाएँ, क्योंकि इनसिक्योरिटी और जेलसी जैसी चीज़ों के साथ अंडरस्टैंडिंग कभी भी रहना पसंद नहीं करेगी। सो चेक योरसेल्फ, आपके अंदर कौन रह रहा है। नेवर इंसल्ट एनीवन। खुद का माइंडसेट ऐसा रखें कि सामने वाला अगर कुछ गलत कर भी रहा हो तो भी आपका माइंड उसे समझाने के लिए सिर्फ खूबसूरत वर्ड्स को ही चूज़ करे। अदरवाइज़ आपकी गिनती भी उन लोगों में होने लगेगी जो एनर्जी सक करने का काम करते हैं। Then धीरे धीरे आपको रियलाइज़ होगा कि लोग आपके पास भी रहना पसंद नहीं कर रहे, क्योंकि खुशी सिर्फ उन्हीं लोगों की कंपनी से हासिल होती है जिनकी पॉजिटिव एनर्जी के बारे में उनकी फेस की स्माइल ही बता देती है। और ऐसे लोग जहाँ भी होते हैं उनके आसपास का एनवायरनमेंट खुशनुमा ही बना रहता है। लेकिन जो लोग आपको इंसल्ट करते हैं उनसे उन्हीं की भाषा में डील करने से हम भी उनके लेवल तक गिर जाते हैं। हम इंसल्टेड फील करते हैं क्योंकि उनके वर्ड्स काफ़ी हर्टिंग होते हैं, लेकिन एक्चुअली हमारी इंसल्ट करने से ज़्यादा वो अपनी सोच का लेवल शो कर रहे होते हैं।
इस चीज़ को टॉलरेट करना कई बार उतना ईजी भी नहीं होता जितना कहने में लगता है। मेरा एक्सपीरियंस यही कहता है कि कोई एक या दो बार आपको इंसल्ट करने की कोशिश करे तो जाने दें, क्योंकि इन सब बातों को छोड़ के आगे बढ़ने वाले ही रिश्तों की वैल्यू को समझते हैं। और साथ ही अगर उस जगह कुछ और लोग भी खड़े हैं तो उस इन्वायरमेंट को सही रखना कितना ज़रूरी है वो ये भी समझते हैं। सो उस वक्त चुप हो जाना या टॉपिक चेंज कर देना ही समझदारी रहेगी और दूसरे लोग भी डिफरेंस देख पाएंगे आपके और सामने वाले की सोच के लेवल का। लेकिन कई बार होता ये है कि इंसल्ट करने वाला इतना नासमझ होता है कि आपकी तरफ से कोई रिएक्शन ना आने को वो आपकी कमज़ोरी भी समझ लेता है और हर बार वो इन्हीं चीज़ों को रिपीटेडली करता है। तो उस सिचुएशन में आपके पास दो ही रास्ते हैं। एक, आप उनसे हमेशा इतनी दूरी बना के रखें ताकि आप उनके कांटेक्ट में आ ही ना सकें। It's like physically और मेंटली उनसे दूर हो जाना। बट हर पर्सन के साथ ये फॉर्मूला भी काम नहीं करेगा, क्योंकि कई बार कुछ रिलेशंस ऐसे होते हैं जो टॉक्सिक हो जाने के बाद भी छोड़े नहीं जा सकते, क्योंकि रिश्तों को ब्रेक करना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है, लेकिन दोबारा उन्हें जोड़ना कई बार इम्पॉसिबल सा हो जाता है। तो ऐसे लोगों के साथ फार्मूला नंबर टू काम कर सकता है। जब भी कोई आपकी इंसल्ट करे तो कभी भी इंस्टेंट रिप्लाई ना करें, क्योंकि बहुत पॉसिबिलिटी है कि आपका इंस्टेंट रिप्लाई उतना इफ़ेक्टिव ना हो। सो उनकी बात सुनने के बाद एक पॉज लेके सोच के जवाब दें और आपकी बात में एग्रेशन बिल्कुल नहीं होना चाहिए, क्योंकि आपको अपना लेवल मेंटेन रखना है। लेकिन आपका जवाब ऐसा होना चाहिए कि उन्हें कुछ रियलाइजेशन तो करवा ही सके कि वो कितना गलत कर रहे हैं। कुछ और समझ ना आए तो इतना तो कह ही दें कि आपकी ऐसी बातें हमारे रिलेशंस को इफ़ेक्ट कर सकती हैं, so be careful next time. या फिर सबके सामने क्लैप करके कहें, वाओ क्या अमेजिंग बात कही है आपने, ऐसी बातों की उम्मीद तो आपसे ही की जा सकती है। एंड इमीडिएटली टॉपिक चेंज करते हुए किसी दूसरे से बात करना शुरू कर दें और उन्हें सोचने दें कि उनके साथ ये क्या हुआ है। स्ट्रॉन्ग बातों को काम रह के कहा जाए तो वो भी काफ़ी इफ़ेक्टिव हो सकती हैं। अगर थोड़ी सी भी समझ उनमें बाकी होगी तो हो सकता है कि वो दोबारा वो सब ट्राई ना करें, बट ना समझी की तो कोई लिमिट नहीं होती। जो भी हो, आपको उनके लेवल तक कभी नहीं जाना। ये चीज़ हमेशा माइंड में रखें, नहीं तो आप में और उनमें कुछ खास फ़र्क रह नहीं जाएगा और आपको इरिटेट करके रिएक्शन निकलवाने में वो सक्सेसफुल हो जाएंगे। हम रिएक्ट ना भी करें तो भी माइंड पे उस इंसल्ट का इफ़ेक्ट थोड़ा तो रहता ही है, बट बार बार उसी चीज़ के बारे में सोचते रहने से बेटर है कि खुद को पैम्पर करने की कोशिश करें ताकि अपने माइंड को उन थॉट से फ्री किया जा सके।
Do what you love to do, या फिर किसी ऐसे पर्सन को कॉल करें या बात करें जो जेन्युइनली आपकी केयर करता हो। एक बात हमेशा याद रखें, never doubt on yourself. किसी के कुछ भी कह देने से आप वो बन नहीं जाते। आप उनसे ज़्यादा स्मार्ट एंड इंटेलिजेंट हैं, तभी तो आप वो नहीं करते जो वो कर रहे हैं। मीन्स अगर आप कभी किसी को इंसल्ट नहीं करते तो आप में कुछ खास, कुछ तो अलग है जिससे वो जेलस हैं। कहीं ना कहीं उन्हें ये बात पता है कि आप लोगों के ज़्यादा फेवरेट हो, सो ये हज़म करना उनके लिए थोड़ा मुश्किल है, इसीलिए वो इस तरह से आउटबर्स्ट हो जाते हैं। कहीं ना कहीं ऐसे लोगों पे दया भी आती है, क्योंकि एक जंग वो हमेशा खुद के साथ लड़ रहे होते हैं और लगातार हार भी रहे होते हैं। खुद को वो साबित करने की जंग जो वो है ही नहीं। लेकिन खुद में चेंज लाना कोई मुश्किल काम नहीं, पर वो कभी कोशिश ही नहीं करते, क्योंकि ये करना उन्हें मुश्किल और दूसरों को let down करना ज़्यादा ईजी लगता है। अगर आप कभी किसी को इंसल्ट नहीं करते तो समझ लें कि आप जीनियस हैं, और अगर कभी करते हैं तो प्लीज़ थिंक अबाउट इट, क्योंकि दूसरों को चेंज करने में तो हो सकता है पूरी उम्र निकल जाए, लेकिन खुद में चेंज लाने के लिए बस उतना ही वक्त लगता है जितना लाइट का स्विच ऑन करने में लगता है। क्योंकि मुझे खुद को चेंज करना है, ये थॉट आने में कुछ सेकंड्स ही लगते हैं, और उसके बाद डेली प्रैक्टिस, और धीरे-धीरे आप फील करेंगे कि आपने खुद को कंट्रोल करना सीख लिया है। आई होप मैं अपनी थॉट्स को ठीक से एक्सप्लेन कर पाई हूँ। आपसे दोबारा मिलने के लिए अभी विदा लेती हूँ। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and stay healthy.